नमस्ते, handfulmindful.com में आपका स्वागत है आज में ये दा मॉम्स कंपनी की डाइपर रैश क्रीम को रिव्यू करूंगी डाइपर रैश के कई कारण हो सकते हैं, जैसे की लंबे समय तक एक ही डाइपर को यूज करना बच्चों को ज्यादातर समय डाइपर पहनाना या पूर क्वालिटी का डाइपर इस्तेमाल करना वजह चाहे जो भी हो, लेकिन डाइपर रैशेज में बच्चों की स्किन छिल जाती है, जो उन्हें काफी परेशान कर सकती है किसी भी बेबी प्रोडक्ट को अपनी बेटी के लिए सलेक्ट करने से पहले, मैं इन बातों का ध्यान रखती हूँ एक, प्राइस एंड क्वांटिटी, यानि की मुझे कितने पैसे मैं कितनी क्वांटिटी मिल रही है दो, उसमें क्या इंग्रीडियंट्स यूज किये गए है तीन, क्या वो टॉक्सिंज और हाम्फिल केमिकल्स से फ्री है चार, उसमें आर्टिफीशल फ्रेग्रेंज या कुछ और ऐसा है, जो बेबी की स्किन को इरिटेट कर सकता है पांच, उसकी पैकेजिंग कितनी यूजर फ्रेंडली है ये, और इसके अलावा, और कई बाते हैं जिनके बेसिस पे, मैं आज का ये प्रोडक्ट रिव्यू कर रही हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस की इसका MRP है, 199 रूपीज 25 ग्राम्स के लिए जब मैंने पहली बार इसका प्राइस देखा था, तो मुझे ये काफी कॉस्टली लगी थी दूसरी ब्रांज के मुकाबले, जो मैं उस टाइम यूज कर रही थी, अपनी बेटी के लिए मैं आगे आपको बताऊंगी की फिर भी मैंने इसको क्यूँ पर्चेस किया इसके इंग्रीडियेंट्स की बात करें, तो इसमें सब नाचुरल इंग्रीडियेंट्स यूज किये गए हैं इसमें किसी भी तरह के सलफेट, पैराबेन, मिनरल ओयल और कोई आटिफिशल फ्रेग्रेंज यूज नहीं की गई है इस क्रीम की फ्रेग्रेंज बहुत ही माइल्ड अन नाचुरल है बिल्कुल भी स्ट्रॉंग या ओवर पावरिंग नहीं है अब इसके टेक्स्टर की बात करें, तो ये काफी थेक और क्रीमी है इसको लगाने के बाद, स्किन के उपर क्रीम की एक पतली वाइट लेया बन जाती है जिसका एक नुकसान मैं आपको लास्ट मी इसके कौन्स मैं बताऊंगी इसकी पैकेजिंग प्रैक्टिकल और ट्रावल फ्रेंडली है इसका जार चौड़ ये मुह का है, जिससे आपको क्रीम निकालने में काफी आसानी होगी और इसके छोटे साइज की वजह से, आप इसको आराम से किसी भी हैंट बैग में कैरी कर सकते हैं इसको लगाने के लिए, आप थोड़ी सी क्रीम लेके अपने बेबी के डाइपर एरिया में लगाईए इसको ज्यादा मलने की जरूरत नहीं है और अगर आपके बेबी के पहले से ही रैशेज हैं, तो धीरे धीरे पैट करते हुए क्रीम लगा के छोड़ दीजिए लेकिन इस बात का ध्यान रखें, कि आपको ये क्रीम हर बार लगानी पड़ेगी, जब दी आप बेबी का डाइपर चेंज करते हैं, या उसके डाइपर एरिया को वाश करते हैं अब समराइज करते हैं, इसके प्रॉंज, याने के फायदे, और कॉंज, याने के नुकसान को इसके फायदे हैं, एक, काफी एफेक्टिव है, आपको 24 आउर्ज में ही पॉजिटिव रिजल्ट मिल सकते हैं दो, कम्प्लिटली नाचूरल प्रॉडेक्ट है, जिसमें किसी भी तरह का, कोई हॉमफुल केमिकल नहीं है तीन, बच्चों की सेंसिटिव स्किन के लिए सूटबल है चार, वाइर्ड फ्रेग्रेंज है, कोई भी आटिफीशल फ्रेग्रेंज नहीं है इसमें, जो मेरे लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है नहीं तो किसी किसी बेबी प्रॉडेक्ट में इतनी स्ट्रॉंग आटिफीशल स्मेल होती है, कि सर दर्ध होने लगता है 5. छोटा सा जार है, जिसको आराम से हैंट बैग मी रख सकते हैं, और जार वाइड माउथ होने की वज़े से, क्रीम निकालने में काफी आसानी रहती है 6. ठेक होने की वज़े से, इसके लीक होने की टेंशन नहीं रहती इस वजह से ये travel friendly भी है, इसके cons देखते हैं 1. ये cream skin में absorb नहीं होती है और एक white layer बना देती है इसलिए जब भी आप baby का diaper change करते हैं या diaper area को wash करते हैं तो cream reapply करनी पड़ेगी 2. quantity के comparison में price थोड़ा ज्यादा लगा मुझे अगर आप daily इस cream को 4-5 बार use करेंगे तो लगभग 15-20 दिन में ये cream खतम हो जाएगी लेकिन इसकी effectiveness देखते हुए मेरे लिए ये कौन manageable है Last में अब बात करते हैं final verdict की कि मुझे ये cream कैसी लगी ये cream बहुत ही effective है, brushes को रोकने और ठीक करने दोनों के लिए और अच्छी बात ये है कि इस cream में सारे natural ingredients हैं जो की babies की skin के लिए completely safe है Price के हिसाब से ये थोड़ी costly लगी मुझे लेकिन जैसा कि मैंने आपको वीडियो के starting में कहा था कि मैं आपको इसका reason बताऊंगी कि price ज्यादा होने के बाद भी मैंने इसको क्यूं खरीदा तो उसकी वज़ा ये है कि मेरी बेटी day care में रहने की वज़े से दिन भर diaper पहनती थी और उसको इतने ज्यादा rashes हो जाते थे कि कभी कभी blood आने लगता था और वो किसी भी cream से ठीक नहीं होते थे लेकिन इस cream से 24 घंटे में ही उसके rashes कम होने की वज़े से मैं पिछले लगभग 2 साल से ये cream अपनी बेटी के लिए यूज़ कर रही हूँ इसके regular use से उसको diaper rashes बिलकुल भी नहीं होते हैं इसको खरीदने के time पे मुझे doubt था कि ये cream कितना काम करेगी लेकिन इसके results देखने के बाद मैं इसको definitely recommend करूंगी मेरी तरफ से इस cream को मैं 5 out of 5 rating दूंगी I hope कि आपको ये video पसंद आया होगा अगर आपका कोई सवाल या suggestion है तो comment box में लिख के आप मुझे बता सकते है अधेग जानकारी के लिए आप मेरी website www.handfulmindful.com पे visit कर सकते है मिलते हैं next video में तब तक के लिए नमस्ते